केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि भारत वित्त वर्ष 2024-25 तक 5000 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था होगा। केंद्र सरकार सतत विकास को हासिल करने और रोजगार को बढ़ाने पर जोर दे रही है। बढ़िया दावा है। Money9 भी आपके ज्ञान और वित्तीय समझ को बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयास कर रहा है। नमस्कार, मैं हूं वरुण, स्वागत है आपका Money9 पर और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा prime time show MoneyTime, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं आपकी जेब, आपकी जिंदगी से जुड़ी खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सिलसिला और आज की पहली खबर है आपकी कमाई से जुड़ी हुई। दिल्ली सरकार एक नई पॉलिसी लेकर आ रही है। ये कौन सी पॉलिसी है बताते हैं आपको। अगर आपके पास कार है तो दरअसल ये खबर आपके काम की है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में प्राइवेट कार को अब कमर्शियल व्हीकल के रूप में रजिस्टर किया जा सकेगा। केजरीवाल सरकार इसके लिए एक नई स्कूल कैब पॉलिसी ला रही है। दिल्ली में मौजूदा नियमों के मुताबिक स्कूली बच्चों के लिए कैब चलाने के इच्छुक व्यक्ति को एक नया वाहन खरीदना होता है और उसे स्कूल कैब कैटेगरी में रजिस्टर कराना होता है। लेकिन अब नई पॉलिसी के तहत स्कूली बच्चों को स्कूल लाने ले जाने के लिए निजी वाहन का इस्तेमाल सिर्फ कुछ बदलावों के जरिए किया जा सकेगा और यह नई पॉलिसी केवल सीएनजी ईंधन वाले निजी वाहनों पर लागू होगी। स्कूल कैब पॉलिसी 2007 में बनाई गई थी। अब खबर है जियो यूजर्स के लिए, जिनको अनलिमिटेड, जी हां, अनलिमिटेड 5G डेटा मिलेगा। रिलायंस जियो ने iPhone 12 और उसके ऊपर के iPhone यूजर्स के लिए बड़ी घोषणा की है। जियो ने कहा कि iPhone यूजर्स को Jio true 5G service unlimited data के साथ उपलब्ध होगी। iPhone 12 mini, iPhone 12, iPhone 12 pro, iPhone 12 pro max, iPhone 13 mini, iPhone 13, iPhone 13 pro, iPhone 13 pro max, iPhone SE 2022, iPhone 14, 14 plus, 14 pro और 14 प्रो मैक्स, यानी 12, 13, 14 ये जितनी भी सीरीज हैं इन यूजर्स को जियो की 5G सर्विस का ये लोग लुत्फ उठा सकते हैं। जियो ने कहा कि 5G सर्विस का लाभ उठाने के लिए यूजर्स को अपने डिवाइस का सॉफ्टवेयर iOS 16.2 से अपडेट करना होगा। अब आज की तीसरी खबर बड़ी और सरकार के अंतिम पूर्ण बजट से जुड़ी हुई। एक फरवरी को पेश होने वाला आम बजट कैसा होगा और इसका संकेत केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने शुक्रवार को दिया। उन्होंने कहा कि आगामी बजट सार्वजनिक खर्च के जरिए वृद्धि को बढ़ावा देने पर केंद्रित होगा। सीतारमन ने कहा कि आगामी बजट पिछले कुछ साल के बजट की भावनाओं के अनुरूप होगा।
सीतारमन लगातार पांचवीं बार बजट पेश करेंगी। आम बजट 2023-24 ऐसे समय में पेश किया जाना है जब कई संस्थानों ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के वृद्धि दर के अनुमान को घटा दिया है। आरबीआई 2022-23 के लिए भारत की वृद्धि दर के अनुमान को घटाकर 6.8 फीसदी कर दिया गया है। अगले वित्त वर्ष के बजट में महंगाई को काबू करने, मांग बढ़ाने, रोजगार सृजन और देश की अर्थव्यवस्था को 8 फीसदी से अधिक की वृद्धि की राह पर ले जाने वाले उपायों पर ध्यान देने की जरूरत होगी। अब जो खबर है वो भी बजट से जुड़ी है। आगामी बजट में व्यक्तिगत आयकर छूट की सीमा को दोगुना कर पांच लाख रुपए किया जाना चाहिए। ये मांग उद्योग मंडल एसोचैम के एसोचैम ने सरकार से की है। एसोचैम ने ये कहा सरकार से कि ऐसा करने से अर्थव्यवस्था में उपभोग को बढ़ावा मिलेगा। इस समय सामान्य रूप से ढाई लाख रुपए तक आय की अधिकतम सीमा पर कोई आयकर नहीं लगता। 60 से 80 साल की आयु वर्ग के व्यक्तियों के मामले में ये सीमा तीन लाख और 80 से अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिकों के लिए पांच लाख रुपए है। एसोचैम ने कहा कि वैश्विक स्तर पर मंदी आ सकती है और उससे विदेश व्यापार प्रभावित होगा। ऐसे में भारत की जीडीपी भी प्रभावित हो सकती है। एसोचैम ने कहा कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों तरह के टैक्स कलेक्शन में उछाल से सरकार के पास आयकर छूट की सीमा बढ़ाने की पर्याप्त गुंजाइश है। अब अगली खबर आईसीआईसीआई बैंक, कर्नाटका बैंक और बैंक ऑफ इंडिया के ग्राहकों के लिए। इन तीनों बैंकों ने एफडी पर इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की घोषणा की है। आईसीआईसीआई बैंक ने 46 दिन से लेकर 10 साल वाली एफडी पर ब्याज दर में 60 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी की है। आम जनता को अधिकतम सात फीसदी और सीनियर सिटीजन को साढ़े सात फीसदी का ब्याज मिलेगा। कर्नाटका बैंक ने इक्यानवे दिन से लेकर 100 दिन वाली एक नई एफडी पेश की है। ये एफडी सीमित समय के लिए उपलब्ध होगी। इस एफडी पर बैंक सात दशमलव चार शून्य फीसदी की दर से ब्याज दे रहा है। बैंक ऑफ इंडिया ने सात दिन से दस साल वाली एफडी पर ब्याज दर बढ़ाकर तीन फीसदी से लेकर छह फीसदी इसको कर दिया है। चार सौ चवालीस दिन से लेकर तीन साल वाली एफडी पर ग्राहकों को छह दशमलव सात पांच फीसदी ब्याज की पेशकश की जा रही है। और बुलेटिन की ये जो छठी खबर है ये उन लोगों के लिए जो सोने में निवेश करते हैं, करना चाहते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने दो चरणों में सरकारी Gold Bond योजना को शुरू करने का प्लान किया है। ये योजनाएं निवेश के लिए दिसंबर और मार्च में खुलेंगी। सरकारी Gold Bond 2022-23 श्रृंखला तीन बार तीन सब्सक्रिप्शन के लिए 19 दिसंबर से 23 दिसंबर तक खुलेगी। चौथी श्रृंखला 6 से 10 मार्च तक खुलेगी। भारत सरकार की तरफ से आरबीआई ये बॉन्ड जारी करेगा। Gold Bond की बिक्री बैंकों, stock holding corporation of India limited, clearing corporation of India limited, कुछ चुनिंदा डाकघरों, बीएसई और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के जरिए की जाएगी। Gold Bond की मियाद आठ साल होगी। इसमें पाँच साल बाद ब्याज भुगतान की तिथि को समय से पहले भुनाने की सुविधा होगी। इसमें निवेशकों को अंकित मूल्य पर छमाही आधार पर ढाई फीसदी सालाना ब्याज मिलेगा।
रूस यूक्रेन के बाद अब अमेरिका और चीन के बीच जंग शुरू होने वाली है। जी हां, ये जंग होगी व्यापारिक जंग, क्योंकि अमेरिकी कॉमर्स डिपार्टमेंट ने चीन की 36 कंपनियों को निर्यात नियंत्रण वाली ब्लैक लिस्ट में डाल दिया है। राष्ट्रीय सुरक्षा, अमेरिकी हितों और मानवाधिकारों पर चिंता के चलते ये कदम उठाया गया है। इन कंपनियों में विमानन उपकरण, रसायन और कंप्यूटर चिप बनाने वाली कंपनियां शामिल हैं। किसी कंपनी को व्यापार एंटिटी लिस्ट में शामिल करने का मतलब है कि उनके साथ व्यापार करने वाली किसी भी अमेरिकी कंपनी के निर्यात लाइसेंस को रद्द कर दिया जाएगा। ऐसा माना जा रहा है कि चीन की सेना को अत्याधुनिक कंप्यूटर चिप और हाइपरसोनिक हथियारों जैसी उन्नत तकनीकों को हासिल करने से रोकने के लिए ये प्रतिबंध लगाए गए हैं। अमेरिका के इस कदम के जवाब में अब चीन भी कोई बड़ा कदम उठा सकता है, जिससे एक बार फिर दुनिया की दो विश्व शक्तियों के बीच व्यापारिक जंग तेज होती दिख सकती है। अब आपके लिए एक अच्छी खबर है, पुराने वाहनों को भी अब भारत श्रृंखला में रजिस्टर्ड कराया जा सकेगा। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने नियमित वाहन रजिस्ट्रेशन को भारत श्रृंखला के नंबरों में बदलने की अनुमति दे दी है। अभी तक केवल नए वाहनों को ही बीएच श्रृंखला के निशान या चिन्ह का विकल्प चुनने की इजाजत थी। ये कदम बीएच श्रृंखला के दायरे को व्यापक बनाने के उपायों के तहत उठाया गया है। जिन वाहनों पर अभी सामान्य रजिस्ट्रेशन चिन्ह मौजूद है, उनको बीएच श्रृंखला रजिस्ट्रेशन चिन्ह में बदला जा सकेगा। इसके लिए जरूरी टैक्स का भुगतान करना होगा। राज्यों के बीच निजी वाहनों के निर्बाध ट्रांसफर के लिए सड़क मंत्रालय ने सितंबर 2021 में नए वाहनों के लिए नए पंजीकरण चिन्ह के तौर पर भारत श्रृंखला की शुरुआत की थी। इससे वाहन मालिकों को एक राज्य या संघ शासित प्रदेश से दूसरे में स्थानांतरित होने पर दोबारा रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं होगी। अब जो खबर है वो होंडा गाड़ी को यानी होंडा कार को पसंद करने वालों के लिए खास है। जापान की कार कंपनी होंडा ने जनवरी से अपने सभी मॉडल्स के दाम तीस हजार रुपए तक बढ़ाने की घोषणा कर दी है। कंपनी ने कहा कि उत्पादन की बढ़ती लागत और लागू होने वाले सख्त उत्सर्जन नियमों के कारण उसे कदम उठाना पड़ रहा है। इसके साथ ही होंडा पहले ही अपने वाहनों के दाम बढ़ाने की घोषणा करने वाली कंपनियों Maruti Suzuki, Hyundai, Tata Motors, Mercedes Benz, Audi, Renault, Kia India और एमजी मोटर्स की लिस्ट में शामिल हो गई है। होंडा कार्स इंडिया ने कहा, कच्चे माल की कीमतों का उत्पादन लागत पर प्रभाव और आगामी नियामकीय जरूरतों का आकलन करने के बाद कंपनी ने 23 जनवरी से अपने वाहनों के दाम बढ़ाने का फैसला किया है। अब दसवीं खबर, आईपीओ में निवेश कर जो लोग पैसा बनाते हैं उनके लिए है ये हमारी आज की आखिरी खबर। शहरी गैस वितरण कंपनी आईआरएम एनर्जी लिमिटेड ने आईपीओ के जरिए 700 करोड़ रुपए जुटाने के लिए सेबी के पास आवेदन किया है। डीआरएचपी के मुताबिक मौजूदा शेयरधारकों की तरफ से एक दशमलव शून्य एक करोड़ इक्विटी शेयरों की बिक्री की जाएगी। अहमदाबाद की एक कंपनी आईपीओ से पहले 20 लाख इक्विटी शेयरों को बेच सकती है। अगर ये आवंटन पूरा हो गया तो फिर आईपीओ का आकार कम हो जाएगा।
तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है हमारा ये खास कार्यक्रम आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आप इस तरह की और काम की खबरों को देखना चाहते हैं तो YouTube पर हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। नीचे कमेंट कर अपनी राय से हमें अवगत ज़रूर कराएं, सवाल पूछें। अगर आप Money9 के अन्य खास कार्यक्रमों को देखना चाहते हैं तो Money9 के ऐप को डाउनलोड कर लें। अब आपसे मुलाकात होगी सोमवार को, तब तक के लिए शुभ रात्रि, गुड नाइट।